एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि टीचर झाओ, यूहाओ, वांगडोंग और जियाओ जियाओ इन तीनों पे ही काफ़ी गुस्सा होती हैं, क्योंकि इन्होंने इन सभी से इनके फ्यूचर कल्टीवेशन की डायरेक्शन को लिखने के लिए कहा था, लेकिन इन तीनों ने ही कंट्रोल सिस्टम को लिखा और इस वजह से टीचर झाओ का दिमाग खराब हो रहा होता है। और इस चीज को देख के वांगडोंग काफी डर सा जाता है और यूहाओ और वांगडोंग मिलके जियाओ जियाओ की तरफ देखने लगते हैं। और टीचर झाओ गुस्से से बताती हैं कि जो स्टूडेंट्स टेस्ट के लिए सेम टीम में हैं वो कल्टीवेशन के सेम सिस्टम को चूज नहीं कर सकते हैं और अगर तुम लोगों ने इसका वाजिब कारण नहीं दिया तो मैं तुम तीनों को नहीं बख्शूंगी। और फिर युवा कहता है कि टीचर झाओ, मैं फाइट के पूरे नज़ारे को देख सकता हूँ और फ्यूचर में मेरे पास भी एक अटैक स्किल होगी, इसलिए कंट्रोल सिस्टम मेरे फ्यूचर डेवलपमेंट के लिए काफी सुटेबल है। और इस पर मिस झाओ भी एग्री करती हैं। और फिर ये वांगडोंग से कहती हैं कि तुम्हारा ये क्या घोटाला चल रहा है और तुम पर तो पावर अटैक सिस्टम अच्छे तरीके से सूट करता है, तो फिर क्यों तुमने कंट्रोल सिस्टम को चूज किया। और फिर वांगडोंग घबराते हुए कहता है कि मिस झाओ, कितना ज्यादा अच्छा होगा अगर मैं कंट्रोल टाइप स्पिरिट मास्टर बन जाऊं तो, क्योंकि मैं उड़ के लड़ भी सकता हूं और तो और मैं अपने अटैक पावर को यूज कर सकता हूं कॉम्बैट को अपने कंट्रोल में लाने के लिए। और वांगडोंग की इस बेतुकी बात को सुन के मिस झाओ इसे स्टूपिड कहते हुए कहती हैं कि तुम्हें क्या लगता है कि मुझे पता नहीं है कि तुम युहाओ से अलग नहीं होना चाहते हो। और वांगडोंग भी चौंक गया होता है क्योंकि मिस झाओ ने इसकी दिल की बात कह दी होती है। और फिर वांगडोंग सोचता है कि मैं इस बंदे के साथ 3 महीनों से रह रहा हूँ और इसकी स्पिरिट पावर 3 लेवल्स बढ़ गई है, जिससे ये लेवल 17 के पीक पे पहुंच गया है और इसने अपने दृढ़ता और अपने परिश्रम के साथ इसने पूरी क्लास का दिल जीत रखा है। और तो और मिस झाओ ने इसे क्लास प्रेसिडेंट भी बना रखा है और अगर मैं इससे अलग हुआ तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। और फिर मिस झाओ बताती हैं कि जो power attack type spirit masters होते हैं वो हरदम कंट्रोल टाइप वालों के साथ कोऑपरेट करते हैं और तभी तुम इसी क्लास में रहोगे तो तुम अपने डायरेक्शन को चेंज कर लो। और इस बात को जान के वांगडोंग के होश उड़ गए होते हैं, जिसके बाद ये खुशी खुशी अपनी डायरेक्शन को बदल लेता है। और फिर मिस झाओ जियाओ जियाओ से कहती हैं कि जो तुम्हारा सोल सीलिंग कॉल्ड्रॉन स्पिरिट है उसका मेजर फंक्शन बाकियों को सपोर्ट करने का है, तो फिर क्यों तुमने भी कंट्रोल सिस्टम को चूज किया। और फिर ये बताती है कि जो इसका सोल सीलिंग कॉल्ड्रॉन स्पिरिट है वो बाकियों से थोड़ा अलग है और ये म्यूटेटेड है जिसे 3 लाइफ सोल सीलिंग कॉल्ड्रॉन कहते हैं और इसे अटैक और डिफेंस में दोनों में ही यूज कर सकते हैं और अगर मैं थोड़ा सा और एफर्ट लगाऊं तो इससे मैं खुद को भी डिफेंड कर सकती हूँ। और फिर मिस झाओ कहती हैं कि लेकिन तब भी इसका कंट्रोल टाइप के साथ कोई भी लेना देना नहीं है। और फिर जियाओ जियाओ बताती है कि इसके पास एक और स्पिरिट है जो कि सपोर्ट और कंट्रोल करने में सक्षम है। और डबल स्पिरिट को सुन के वांगडोंग, यूहाओ और मिस झाओ ये तीनों ही चौंक गए होते हैं। और फिर मिस झाओ इसके कंट्रोल टाइप को चूज करने पर मान जाती हैं और ये कहती हैं कि मुझे इस टेस्ट के अंदर तुम तीनों से काफी ज्यादा उम्मीदें हैं और अगर तुम तीनों इस टेस्ट के अंदर काफी अच्छा परफॉर्म करते हो तो तुम्हें अकेडमी के द्वारा प्रायोरिटी स्टूडेंट के जैसे ट्रीट किया जाएगा और तुम तीनों का सिर्फ एक ही टास्क है जिसमें तुम्हें फ्रेशमैन टेस्ट का चैंपियन बनना होगा और जाके अपनी अपनी तैयारी करो और मुझे तुम तीनों की स्ट्रेंथ पे विश्वास है। और जब ये तीनों जा रहे होते हैं तब वांगडोंग कहता है कि मैं तो काफी ज्यादा डर ही गया था।
और मुझे लगा कि मिस झाओ आज तो हमें काफी बुरी तरीके से धोने वाली हैं। और तभी जियाओ जियाओ कहती है कि वांगडोंग मुझे तुमसे कुछ कहना है, जिस पर वांगडोंग मना करते हुए कहता है कि नहीं, मैं अभी काफी ज्यादा थका हुआ हूँ, इसलिए मैं डॉम यूहाओ के साथ जा रहा हूँ और सोऊंगा। और इस बात को सुन के जियाओ जियाओ को ऐसा लगता है कि वांगडोंग यूहाओ के साथ सोने वाला है, इस वजह से इसके दिमाग में ऊट पटांग ख्याल आने लगते हैं। और फिर यूहाओ वांगडोंग से कहता है कि वो तुम्हें पसंद करती है और तुमने इस तरीके से उसका दिल क्यों तोड़ दिया। और फिर वांगडोंग कहता है कि काफी सारी लड़कियां मुझे पसंद करती हैं, अगर मैं उनमें से हर एक को जवाब देने लगा तो मैं काफी ज्यादा बिजी हो जाऊंगा, और उससे भी बढ़कर अभी हम यंग हैं तो हमें स्टडी के ऊपर फोकस करना चाहिए। और इसकी इस बात को यूहाओ काफी गौर से सुन रहा होता है। और फिर वांगडोंग खुश होते हुए कहता है कि तुम्हें मुझ जैसे किसी से हरदम एडवाइस लेनी चाहिए। और फिर यूहाओ कहता है कि हाँ ठीक है, जब तक कि तुम खुश हो। और तभी जियाओ जियाओ कल के लिए स्ट्रेटेजी बनाने के लिए कहती है। और फिर वांगडोंग कहता है कि जब तक कि मैं हूँ तब तक स्ट्रेटेजी बनाने की कोई भी जरूरत नहीं है। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि ज्यादा कॉन्फिडेंस घमंड बन जाता है, जो कि अच्छी बात नहीं है, और हमारे पास सिर्फ तभी जीतने का मौका होगा जब हम अच्छे से एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करेंगे। और फिर यूहाओ कहता है कि वांगडोंग तुम अपने एटीट्यूड को सुधारो, नहीं तो मैं टीम को चेंज करने के लिए अप्लाई कर दूंगा। और इस बात को सुन के वांगडोंग परेशान होते हुए कहता है कि तुम मुझे अकेला छोड़ने वाले हो, इस वजह से ये मुंह फुला लेता है। तो यूहाओ उससे कहता है कि गुस्सा मत हो, चलो मिलकर टीम की तरह काम करते हैं। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि इन दोनों की जोड़ी कितनी अच्छी है, जिसके बाद ये अपनी अपनी स्पिरिट स्किल्स को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए कहती है, जिससे कि ये तीनों अच्छे से कोऑपरेट कर सके। जिस पर वांगडोंग कहता है कि इसकी कोई भी जरूरत नहीं है। और तभी युवा इसके काफी करीब आके कहता है कि अच्छे से बिहेव करो, नहीं तो मैं तुम्हें दोबारा से ग्रिल्ड फिश खाने को नहीं दूंगा। और फिर वांगडोंग कहता है कि हे तुम इस चीज का फायदा मत उठाओ। और फिर युवा कहता है कि लगता है कि तुम और ज्यादा ग्रिल्ड फिश नहीं चाहते हो। और फिर वांगडोंग रोते हुए कहता है कि हाँ ठीक है, तुम जीत गए, मैं वही करूंगा जो तुम कहोगे। और फिर युवा कहता है कि तुम्हें अगले 3 महीनों तक डॉम को क्लीन करना ही होगा। जिस पर वांगडोंग कहता है कि भला मैं क्यों साफ करूंगा। और फिर युवा कहता है कि क्या तुमने पिछले 3 महीनों में कभी डॉम को साफ भी किया है। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि आलस एक पाप है। और जियाओ जियाओ और युवा को एकदम से एक दूसरे के इतने करीब देख के वांगडोंग को जलन होने लगती है और ये कहता है कि मुझे काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा है, मैं जरूर तुम दोनों को सबक सिखाऊंगा। और फिर वांगडोंग कहता है कि जियाओ जियाओ तुम्हें तो बड़ी जल्दी नया स्वीट हार्ट मिल गया है। और इस वजह से जियाओ जियाओ का काफी तगड़ा वाला दिमाग खराब होने लगता है। तो युवा उसे शांत करते हुए कहता है कि अगर तुम उससे बदला लेना चाहती हो तो तुम्हारा ये गलत तरीका है। और फिर वांगडोंग कहता है कि आखिर तुम्हारा रिहर्स कैसे करने का प्लान है। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि आपस में लड़ना ज्यादा सही रहेगा, जिसमें मैं और क्लास प्रेसिडेंट मिलकर तुमसे लड़ेंगे और ये 2v1 होगा। और वांगडोंग कहता है कि क्या तुम मजाक कर रही हो, और मैं पहले ही बता देता हूँ कि तुम्हें एक भी मौका नहीं मिलेगा मेरे खिलाफ जीतने का। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि तो फिर चलो देखते हैं। और युवा इन दोनों की वजह से परेशान हो जाता है और ये कहता है कि आखिर ये दोनों लड़ क्यों रहे हैं। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि हम 30 मीटर से ज्यादा दूर नहीं होंगे, और तो और तुम उड़ भी सकते हो जबकि हम नहीं, और अगर तुम हारने लगो तो दूर उड़ के चले मत जाना। जिस पर वांगडोंग भी मान जाता है और कहता है कि ठीक है, मैं 5 मीटर से ज्यादा ऊंचा नहीं उड़ूंगा।
और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि यूहाओ तुम मुझे सपोर्ट करना और चलो इस पतंग को मिलके उड़ाते हैं। और बैटल के शुरू होते ही वांगडोंग अपने विंग्स को बाहर निकाल लेता है और जियाओ जियाओ अपने 3 लाइफ सोल सीलिंग कॉल्ड्रॉन को, और ये मन में कहती है कि मैं तुम्हें अपने आप को कमजोर नहीं समझने दूंगी। और फिर जियाओ जियाओ यूहाओ की तरफ देखते हुए कहती है कि यूहाओ मेरी मदद करो। लेकिन ये जैसे ही यूहाओ की एक लौती 10 ईयर स्पिरिट रिंग को देखती है तो ये काफी परेशान होने लगती है और ये कहती है कि अब कोई ताज्जुब की बात नहीं है कि क्यों ये कल्टीवेशन में इतनी ज्यादा मेहनत करता है और वास्तव में इसके पास कोई भी एक्सीलेंट नेचुरल गिफ्ट नहीं है। लेकिन जैसे ही यूहाओ अपने मेंटल डिस्ट्रीब्यूशन और मेंटल डिटेक्शन को यूज करता है तो इसके काफी तगड़े वाले होश उड़ जाते हैं और ये काफी खुश होते हुए कहती है कि तो ये है यूहाओ की स्पिरिट स्किल, ये वाकई में काफी ज्यादा औसम है। और इस तरफ वांगडोंग को काफी जलन मच रही होती है और फिर ये पहले अटैक करते हुए कहता है कि चलो मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि मैं कितना ज्यादा औसम हूँ। और तभी जियाओ जियाओ इसकी तरफ एक कॉल्ड्रॉन को भेजते हुए कहती है कि तो फिर आ जाओ। और इस कॉल्ड्रॉन को अपनी तरफ आते देख वांगडोंग कहता है कि अच्छा तो तुम मुझे इसे मेरे रास्ते में भेज के इससे ही उड़ा देना चाहती हो, तो चलो तुम अब देखोगी मेरी असली रफ्तार को। और जैसे ही वांगडोंग किसी भी डायरेक्शन में काफी ज्यादा तेजी से जाता है तो जियाओ जियाओ अपने कॉल्ड्रॉन से इसे हर तरफ से ब्लॉक कर देती है और इस चीज पे वांगडोंग को बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा होता है और इसे यूहाओ के ऊपर भी काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है और ये चिल्लाते हुए कहता है कि यूहाओ तुम्हारी क्या दिक्कत है और मेरा तुम्हारी वजह से काफी तगड़ा दिमाग खराब हो गया है और तुमने ही मुझे सीरियस होने के लिए मजबूर किया है। जिसके बाद वांगडोंग विंग कटर का यूज करता है जिस वजह से इसके विंग्स दो हिस्सों में बढ़ जाते हैं और ये अपने विंग से कॉल्ड्रॉन पे अटैक करने लगता है। लेकिन अटैक के लगने से पहले ही कॉल्ड्रॉन पीछे हट जाता है और कॉल्ड्रॉन को इसके अटैक को डॉज करता देख ये भी चौंक जाता है। जिसके बाद कॉल्ड्रॉन इसे जोर से हिट करता है और वांगडोंग यूहाओ के डिटेक्शन एरिया से बाहर चला जाता है और ये खुश होते हुए कहता है कि चलो अब देखते हैं कि तुम कैसे मुझे डिटेक्ट करने वाले हो और मैं तो दूर से भी अटैक कर सकता हूँ। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि तुम्हें ज्यादा खुश नहीं होना चाहिए क्योंकि मैंने अब भी अपनी सेकंड स्पिरिट स्किल को यूज नहीं किया है और तुम तो तब भी नहीं जीत सकते थे अगर हम 1 on 1 battle भी करते। जिसके बाद Xiao Xiao 3 life soul sealing cauldron shock को यूज करती है और ये कहती है कि देखो ये तुम्हारे लॉन्ग डिस्टेंस अटैक जितना ही अच्छा है और तुम्हें डॉज करने के लिए मैं अच्छा खासा समय निकाल सकती हूँ। और यूहाओ कहता है कि ये शॉक कितना ज्यादा टेरिफाइंग है और इस वजह से वांगडोंग के भी होश उड़ गए होते हैं। और फिर ये बच्चों की तरह रोते हुए कहता है कि मुझे अब और ज्यादा बैटल नहीं करनी है और तुम दोनों एक टीम के तौर पे काफी ज्यादा अनोइंग हो और खासकर यूहाओ तुम्हारी स्किल की वजह से मुझे काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा है और मन कर रहा है कि मैं तुम्हें अभी के अभी यहीं पे मार दूं। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि हाँ यूहाओ की स्पिरिट स्किल वाकई में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और मुझे लगा था कि तुम्हारी 10 ईयर स्पिरिट रिंग तो काफी कमजोर होगी और ऐसा सोचने के लिए मुझे माफ करना। और फिर वांगडोंग कहता है कि चलो छोड़ो, वैसे भी तुम भी काफी बढ़िया हो और तुम सच में यूहाओ और मेरे टीम के अंदर होना डिजर्व करती हो। और फिर यूहाओ कहता है कि अब से हम एक टीम है और इस टेस्ट के हम ही चैंपियन बनेंगे। जिसके बाद हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां पे कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए यूहाओ की तिगड़ी भी आई होती है और इतने सारे लोगों को देख के इन्हें ऐसा लगता है कि इनमें से कुछ काफी तगड़े होंगे। और वांगडोंग शेकी झाड़ते हुए कहता है कि इन बच्चों को हराना तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, तो तुम नर्वस क्यों हो रहे हो। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि हम भी तो कितने ज्यादा अमेजिंग हैं। और तभी यहाँ पे एक टीचर आ जाता है और वो कहता है कि मेरा नाम वांग यान है और इस टेस्ट में मैं तुम्हारा टीचर हूँ और मेरी आदत अपने स्टूडेंट्स को दोस्त की तरह ट्रीट करने की है। और फर्स्ट बैटल क्लास 1 यूहाओ की टीम की बैटल क्लास 3 की टीम से होती है और बैटल की शुरू होते ही यूहाओ मेंटल डिटेक्शन मेंटल डिस्ट्रीब्यूशन का यूज करता है और वांगडोंग खुश होते हुए कहता है कि यूहाओ का मेंटल डिस्ट्रीब्यूशन तो काफी औसम है और अब देखते जाओ कि मैं अब क्या करता हूँ। जिसके बाद ये ब्राइट गॉडेस बटरफ्लाई का यूज करता है जिस वजह से इसके विंग्स आ जाते हैं और इसकी इस लेजेंडरी स्पिरिट को देख के इसके अपोनेंट के तो होश उड़ गए होते हैं। तो इसका दूसरा साथी कहता है कि ज्यादा पैनिक मत करो, हम मिलके इनको हरा देंगे। और वांगडोंग कहता है कि मिलके तुम मुझे हराओगे, लगता है कि तुम लोग कुछ ज्यादा ही मुझे हल्के में ले रहे हो। और बैटल के शुरू होते ही वांगडोंग अटैक कर देता है और वांगडोंग बड़े ही आसानी से इन सभी को एक एक करके हरा देता है और बड़ी ही आसानी से इस बैटल को युवा की टीम जीत लेती है। और वांगडोंग कहता है कि मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था कि ये बच्चों का खेल है। और वांगडोंग के इस परफॉर्मेंस को देख के टीचर भी कहते हैं कि ये पावर अटैक सिस्टम का कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्पिरिट मास्टर है और ये सच में झाओ की क्लास के नंबर 1 टीम होना डिजर्व करते हैं। और वो लड़की 2 स्पिरिट रिंग्स के साथ एक स्पिरिट ग्रैंड मास्टर है और ये पक्का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगी। हालांकि इनका जो टीम लीडर है उसके पास सिर्फ एक 10 ईयर स्पिरिट रिंग ही है और मैं बिल्कुल भी नहीं बता सकता हूँ कि इसकी एबिलिटी क्या है। और इन तीनों को खुश देख के ये कहते हैं कि चलो कोई बात नहीं, इन्हें अब भी आज 5 और बैटलें करनी है और मुझे अभी नहीं तो बाद में पता चल ही जाएगा। और देखते ही देखते यूहाओ की टीम पांचों बैटल्स को जीत लेती है। और इस तरफ ये टीचर परेशान होते हुए कहते हैं कि इन्होंने अपनी पांचों बैटलों को खत्म कर दिया है, लेकिन अब भी मैं बता नहीं सकता हूँ कि यूहाओ की क्या एबिलिटी है और मुझे सच में अपने ऊपर काफी ज्यादा शर्म आ रही है। और वांगडोंग खुश होते हुए कहता है कि आज तो मैंने अकेले ही सबको संभाल लिया। तो जियाओ जियाओ कहती है कि तो फिर तुम देखना कि कल मैं क्या कमाल दिखाती हूँ और तुम्हें भी अपनी स्ट्रेंथ को बचा के रखना चाहिए क्योंकि ये तब काम में आएगी जब हमारा स्ट्रॉन्ग अपोनेंट से सामना होगा। और फिर वांगडोंग कहता है कि ये बहाने देना बंद करो, मैं जानता हूँ कि तुम बस लड़ना चाहती हो। और फिर जियाओ जियाओ कहती है कि बिल्कुल सही पकड़ा। और फिर याओ कहता है कि चलो चल के कुछ ग्रिल्ड फिश खाते हैं। और इस चीज को सुन के ये दोनों ही काफी ज्यादा खुश होते हैं। और तभी हम यहाँ पे एक लड़की को देखते हैं जिसे घबराते हुए सांसी कहता है कि तुमने इसे ढूंढ ही लिया जियाओ तो क्या मैं अब वापस जा सकता हूँ। और इस लड़की को देख के वांगडोंग और युहाओ मन में कहते हैं कि ये तो वही क्रेजी वुमेन है जो कि हमें पहले लेक के किनारे मिली थी और ये यहाँ पे क्या कर रही है। और इस तरफ हम देखते हैं कि सांसी इससे काफी ज्यादा डरा हुआ होता है और इससे बच के जाते हुए कहता है कि मैं अपना एक और सेकंड इसके साथ बिताना नहीं चाहता हूँ। और ये मन ही मन युहाओ को गुड लक कह रहा होता है। और फिर जियाओ ताओ कहती है कि तुम दोनों मेरे साथ चलो। और फिर ये इन दोनों को लेक किनारे ले आती है और ये कहती है कि मुझे लगता है कि तुम दोनों ने मुझे पहचान ही लिया होगा, मैं इनर अकेडमी की डिसिपल हूँ और मैंने लगभग तुम दोनों को हर्ट कर ही दिया था। और इस तरफ वांगडोंग काफी गुस्से से धीरे से कहता है कि तो फिर तुम हमें हर्ट करने के लिए माफी क्यों नहीं मांग रही हो।
क्योंकि इसलिए तुम प्रीटी हो। और फिर युहा कहता है कि रात गई बात गई और अकेडमी पहले ही इसके लिए कंपेंसेट कर चुकी है। और फिर जियाओ कहती है कि ये बात नहीं है, उस दिन एक आइस स्पिरिट मास्टर ने ही मुझे रोका था और वो बंदा सच में मेरे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे उसे हर हालत में ढूंढना ही होगा, इसलिए जो तुम्हें पता है वो मुझे बता दो। और फिर वांगडोंग कहता है कि उस दिन जब तुम हमारे पास आई थी तो गर्मी की वजह से मैं तो बेहोश हो गया था, जिसके बाद मुझे नहीं पता कि बाद में क्या हुआ। और इस बात को सुनकर युहा मन में कहता है कि ये पक्का स्काई ड्रीम के बारे में ही बात कर रही है। और फिर ये लड़की कहती है कि अगर तुम मुझे नहीं बताओगे तो मैं तुम्हें मार दूंगी। और ये कहते ही इसके अंदर से काफी ज्यादा आग निकलने लगती है और वांगडोंग तुरंत ही युहा को लेके दूर उड़ने लगता है और कहता है कि चलो यहाँ से चलते हैं, ये वापस से पागल हो गई है। और युहा जल्द से जल्द बिल्डिंग के अंदर चलने के लिए कहता है और युहा इसके ऊपर तुरंत ही स्पिरिचुअल अटैक कर देता है, जिस वजह से जियाओ को थोड़ी देर के लिए प्रॉब्लम होती है, जिस वजह से इन दोनों को यहाँ से भागने का मौका मिल जाता है। लेकिन युहा जैसे ही पीछे मुड़ के देखता है तो वो जियाओ ताओ को अपने एकदम पीछे पाता है और जियाओ ताओ की सिर्फ एक ही अटैक से इन दोनों की काफी ज्यादा हालत खराब हो जाती है। और इसी के साथ फ्रेंड्स एपिसोड भी हमारा यहीं पे खत्म होता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.